हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः आज के इस न्यू वीडियो में, जो कि ग्रेट पर्सनालिटी पीडब्ल्यूडी का चौथा वीडियो है, जिसमें आज हम KIM PEEK के बारे में जानेंगे, जो डिफरेंटली एबल्ड होते हुए भी अपने आप को स्थापित किया है इस सोसाइटी में, जहां पर गलत धारणाएं या मिसकंसेप्शंस भरे पड़े हैं। और ये इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे, इनके बारे में भी हम जानेंगे। स्पेशल एजुकेशन से संबंधित किसी भी एग्ज़ाम के लिए कहीं ना कहीं आपको बहुत ही उपयोगी होगा। क्वेश्चंस आ भी सकते हैं, नहीं भी, बट आपको जानकारी बनी रहेगी। अगर कहीं भी क्वेश्चन मिलेगा तो आप कर पाएंगे। आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए एंड पहली बार है चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसे बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस आपको उपलब्ध होते रहेंगे और आपको नोटिफिकेशन आता रहेगा। चलिए जानते हैं KIM PEEK के बारे में। आ, ये रहे KIM PEEK, ये KIM PEEK है। KIM PEEK का जन्म ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन या 1951 में साल्ट लेक सिटी, यूटा, संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। एंड इनकी जो डेथ हुई थी वो 19 दिसंबर 2009 या 2009। ये इसकी स्पेलिंग है M U double R A Y, but इसकी हिंदी है मरे, यूटा, संयुक्त राज्य अमेरिका। इनका निधन भी वही हुआ था। इनका जो कार्य क्षेत्र है, इनका जो वर्किंग एरिया है वो है पब्लिक स्पीकर हैं एक तरीके के। अब आप इनका देखिएगा कि जो डिसेबिलिटी है उसके तहत इन्होंने क्या एक बेहतरीन अपने अंदर एबिलिटी रखी है। तो इनका वर्किंग एरिया पब्लिक स्पीकर हैं। ये जो फेमस हैं, एक अद्भुत स्मृति वाला व्यक्ति, यानी कि a man with amazing memory, ये फेमस हैं उसलिए। और सोचिए कि जिस ये आ, मतलब एक डिसेबल्ड होते हुए, जिसे कहते हैं डिफरेंटली एबल्ड होते हुए, और डिफरेंटली एबल्ड हैं किसमें, यानी कि दिव्यांगता किसमें है इनकी, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, उसके अंतर्गत सेवेंट सिंड्रोम इनके अंदर आ, पाया गया, जो कि काफ़ी खतरनाक होता है, हमारे डेवलपमेंट को रोकता है। इनका जो कोट्स था, सुविचार थे कि अलग दिखने के लिए आपके पास दिव्यांगता होना ज़रूरी नहीं है। You don't have to have a disability to be different. मतलब अलग दिखने के लिए हमें दिव्यांग होंगे तभी अलग दिखेंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप अपनी काबिलियत से भी बेहतर बन सकते हैं। इनके जीवन के बारे में जानते हैं। KIM PEEK जो कि 11 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन से 19 दिसंबर उन्नीस सौ दो हज़ार नौ तक चले। दुनिया के सबसे प्रसिद्ध जानकारों में से एक थे, जो कि ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से ग्रसित थे और बौद्धिक विकलांगता का पता चला था। वह 1988 के फ़िल्म रेन मैन के पीछे प्रेरणा थे। मतलब एक बहुत बड़ी बात थी कि जो रेन मैन एक फ़िल्म बनी थी 1988 में, उसके लिए एक, उसके पीछे एक बहुत बड़े मोटिवेशन मोटिवेटर थे, एक प्रेरणा थे। फ़िल्म में किम का किरदार निभाने के लिए डस्टिन हॉफमैन को मुख्य भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के ऑस्कर से सम्मानित किया गया था। हालाँकि यह फ़िल्म KIM PEEK के जीवन से प्रेरित थी, लेकिन इसमें उनकी सटीक कहानियाँ स्थिति नहीं दिखाई गई थी। उनका जन्म उन्नीस सौ इक्यावन में असामान्य रूप से बड़े आकार के सिर के साथ हुआ था। जब ये स्थिति होती है किसी को तो माइक्रोसेफली कहा जाता है उसको। किम ने बहुत कम उम्र में ही अपनी असाधारण याददाश्त का प्रदर्शन करना शुरू कर दिया था। जब वह केवल एक वर्ष के थे तो उसे पढ़ाई जाने वाली पूरी किताब याद हो जाती थी। सात साल की उम्र में तक उन्हें पूरी बाइबल शब्द सा यानी कि एक एक शब्द याद थी। किम को एक ही कहानी बार बार सुनना पसंद नहीं था। बार बार पढ़ते थे, दूसरी पढ़ते थे, हमेशा याद हो जाती थी। उनके लोकोमोटर कौशल, लोकोमोटर डिसेबिलिटी नहीं, लोकोमोटर कौशल यानी कि जो मूवमेंट स्किल बहुत बेहतरीन थी, लेकिन बेहतरीन नहीं थी, उसमें समस्याएँ थीं। उनके लोकोमोटर कौशल में बड़ी समस्याएँ थीं, जिसके कारण उनके लिए अपनी शर्ट के बटन लगाना, जूते के फीते बांधना मुश्किल हो गया था। सिर के बोझ के कारण वह चार साल की उम्र तक चल नहीं पाते थे। सिर का दरअसल सामान्य व्यक्तियों का जो सिर होता है उससे क्या था, बड़ा था, इसलिए उनको मैक्रोसेफली कहते हैं। जब उसने चलना शुरू किया तो वह साइड में चलते थे। साइड का मतलब है जैसे मतलब साइड अवे, मतलब जैसे घर है तो गली में बगल में बगल से चलेंगे, जैसे मेन रोड है तो उसके बगल से चलेंगे, क्योंकि कोई दिक्कत ना हो जाए, कहीं गिर ना जाए, कुछ प्रॉब्लम ना आ जाए, क्योंकि लोकोमोटर स्किल्स में भी प्रॉब्लम थी उनको। KIM PEEK की पढ़ने की गति इतनी तेज़ थी कि उन्होंने आधे घंटे में ही एक पूरी अच्छी किताब को पढ़ना शुरू कर देते थे या पढ़ लेते थे, एक पढ़ के दूसरी शुरू कर देते थे। उसने एक साथ दो पन्ने पढ़े। सोचिए दो पन्ने कैसे पढ़ते हैं एक साथ, बायां पन्ने बाईं आंख से, दायां पन्ने दाईं आंख से। अब सोचिए कभी एक नंबर का सवाल आ जाए कि ऐसा कौन व्यक्ति था जो बाईं आंख से बायां पन्ना और दाईं आंख से दायां पन्ना पढ़ लेता था। तो सोचिए ये याद रखना भी आपके लिए हो सकता है कभी सवाल आ जाए, हालांकि बहुत डीप हो सकता है ये सवाल पूछने के लिए, बट आपको जानकारी रहेगी, शायद कभी ना कभी काम आ जाए। इतनी तेज़ी से पढ़ने के बाद भी वह जो भी पढ़ते थे उसका 98% याद कर लेते थे। ये बहुत बड़ी बात है। और ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से ग्रसित थे।
इतनी तेज गति से पढ़ने के कारण किम पंद्रह अलग अलग विषयों में विशेषज्ञ बन गए थे, क्योंकि पढ़ते ही रहना है और एक चीज़ को बार बार पढ़ते नहीं थे। तो जब एक को पढ़ लिया, दूसरा विषय पढ़ा, दूसरे के बाद तीसरा पढ़ा। KIM PEEK की असाधारण क्षमताओं को जानने के बाद कोई भी यही सोचेगा कि वह अवश्य ही कोई प्रतिभाशाली व्यक्ति रहा होगा। मनोवैज्ञानिक परीक्षण के अनुसार किम अपने पूरे जीवन में औसत से नीचे रहे। उन्होंने सामान्य आईक्यू परीक्षणों में 87 अंक प्राप्त किए। जब हम देखते हैं कि इतने अंक प्राप्त किए तो हम सोचते हैं अरे यार ये तो नॉर्मल से भी स्थिति क्या है। अठारह साल की उम्र में आ, किसको किम को सॉरी अठारह साल की उम्र में किम को KIM PEEK जो है एक सौ साठ कर्मचारियों वाली कंपनी में नौकरी मिल गई। अठारह साल की उम्र इन्होंने एक नौकरी करने लगे, कंपनी को ज्वाइन कर लिया जहाँ पर 160 कर्मचारी थे। किम की भूमिका कर्मचारियों के भुगतान की गणना करना था। अपने तेज गणना कौशल के कारण उन्हें गणना करने के लिए सप्ताह में केवल कुछ घंटों की आवश्यकता होती थी और उसने अपनी सारी गणनाएँ अपने दिमाग में की। अब सोचिए कि इस इस पॉइंट से कम से कम पाँच छः सवाल रेडी हो सकते हैं। अब कैसे भी सवाल आ सकता है। तो मेन एग्ज़ाम के लिए आप पढ़ते रहिए। ये इसका इंग्लिश वर्जन है, आप इसे भी पढ़िए। इसमें वन लाइनर क्वेश्चंस भी हैं कि KIM PEEK का जन्म कब हुआ? ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। KIM PEEK का जन्म स्थान कहाँ है? साल्ट लेक सिटी, यूटा, संयुक्त राज्य अमेरिका। KIM PEEK किसके लिए प्रसिद्ध थी? प्रसिद्ध थी नहीं, प्रसिद्ध थे, ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध थे? अद्भुत स्मृति वाला व्यक्ति, a man with amazing memory. हो सकता है कभी आपको सवाल कर दिया जाए कि a man with amazing memory, आपने गूगल बॉय ये तो सब पढ़े होंगे, लेकिन इनको कोई दिक्कत नहीं है। बट KIM PEEK एक ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से ग्रसित थे, जो सेवेंट डिसऑर्डर होता है, उसके होने के बावजूद ये एक अमेजिंग मेमोरी वाले व्यक्ति थे, इसलिए ये फेमस है। क्योंकि बात उन्हीं की होती है जिनमें कोई बात होती है, हम हर व्यक्ति की बात नहीं करते। KIM PEEK किससे पीड़ित थे, यानी कि क्या प्रॉब्लम थी, ये देखिए, autism spectrum disorder, savant syndrome. हम कोशिश करेंगे कि ये बहुत सारी जो चीज़ें हैं और भी डिटेल में दें, या फिर एमसीक्यू तो आपको मिलेंगे ही। ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार को या डिसऑर्डर को डॉट डॉट के रूप में वर्णित किया गया है। ये हमेशा डेवलपमेंटल डिसऑर्डर के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें लैंग्वेज, कम्युनिकेशन एंड अपना मोटर स्किल, बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स एक साथ दिखती हैं इसमें। एएसडी का पूर्ण रूप ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर।
अब देखिए आपको ये भी दे दिया गया है कि सेवेंट सिंड्रोम क्या है। सेवेंट सिंड्रोम एक दुर्लभ स्थिति है, नहीं बहुत रेयर सिचुएशन या कंडीशंस होती है, जिसमें ऑटिस्टिक विकार सहित विभिन्न विकासात्मक विकारों वाले व्यक्तियों में अद्भुत क्षमता और प्रतिभा होती है, जिसमें अद्भुत क्षमता और प्रतिभा होगी और उसे ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर होगा, उसी को हम सेवेंट सिंड्रोम कहेंगे। यहाँ पर देखिए सामंत लिख गया है, जो सेवेंट सिंड्रोम है उसको सेवेंट सिंड्रोम ही पढ़िएगा। से पीड़ित व्यक्ति का आईक्यू स्तर क्या होता है? औसत से नीचे और सामान्य सीमा के बीच में होता है। KIM PEEK से प्रेरित फिल्म 1988 का नाम क्या था? रैनमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रैनमैन फिल्म में किसका, सॉरी, किम का किरदार निभाने के लिए किसे अग्रणी भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का ऑस्कर पुरस्कार दिया गया? ये है डस्टिन हॉफमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस स्थिति को माइक्रोसेफली कहा जाता है? असामान्य रूप से बड़े आकार का सिर, जिसकी वजह से उनको चलने में दिक्कत हुआ करती थी KIM PEEK को। नेक्स्ट क्वेश्चन है किम, सॉरी, किस कौशल की कमी के कारण किम को अपनी शर्ट के बटन लगाने, जूते का फीता बांधने में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था? लोकोमोटर स्किल में प्रॉब्लम थी, कमी थी। तो ये कुछ क्वेश्चंस और भी बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एमसीक्यू में मिलेंगे। जल्दी हम इसे ख़त्म करते हैं कुछ दिनों में, और फिर सिलेबस भी देखेंगे। बहुत सारा सिलेबस से भी कवर हो जाएगा और बहुत सारा सिलेबस से रिलेटेड जो चंडीगढ़ एग्ज़ाम है स्पेशल एजुकेशन का, उसका बहुत कुछ बन भी चुके हैं, ऑलरेडी बने हुए हैं, जिसमें डिसेबिलिटीज़ और अन्य क्वेश्चंस से रिलेटेड हैं एमसीक्यूज, आप उन्हें ज़रूर देखिए। हम कोशिश करेंगे और भी एमसीक्यूज बना करके आपको प्रोवाइड करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you so much.